हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं सुरेंद्र और दोस्तों आज अध्ययन करेंगे अपन Bikaner डिस्ट्रिक्ट की। जैसा कि आप लोगों को पता है कि अपन राजस्थान सामान्य ज्ञान के तहत सभी जिलों का परिचय ले रहे हैं और वह सब चीज़ें देख रहे हैं जो अक्सर Exam में पूछी जाती है। Exam भले आरएस का हो, reet का हो या फिर patwari का हो, सभी में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कई सारे क्वेश्चन कॉमन होते हैं, तो उनके अनुसार ही अपन इनका अध्ययन कर रहे हैं। तो आज पढ़ेंगे अपन Bikaner के बारे में। बता दूं पहले मैं राजस्थान के नक्शे में देखेंगे कि कहां पर Bikaner की स्थिति है और आसपास के कौन से ज़िले हैं, इसकी कितनी सीमा पाकिस्तान से लगती है, यानी कि रेड क्लिफ सीमा कौन सी है। जिसके बाद Bikaner का नक्शा देखेंगे दोस्तों। ये लाल वहाँ का किला है lalgarh, जिसके बाद यहाँ का क्या इतिहास रहा है, ऊँट प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है, और ये देखेंगे कि उर्मुल डेयरी क्या है, कहाँ पर स्थित है, अर्काइल म्यूजियम क्या है, जीआई टैग कब मिला bikaneri bhujia को, उस्ता कला क्या है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। फिर लास्ट में ये भी बताऊंगा कि यहाँ पर कौन सी मीठे पानी की झील है और कौन सी खारे पानी की झील स्थित है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहूँगा कि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और Bikaner से पहले दोस्तों अपन ने पंद्रह बीस जिलों का अध्ययन कर लिया है, तो उनको भी आप ज़रूर देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में जाकर। दोस्तों ये है श्री गंगानगर और ये है हनुमानगढ़, ठीक है, श्री गंगानगर है, ये हनुमानगढ़ है, हनुमानगढ़ है, ठीक है। जिसके बाद ये बता देता हूँ मैं, आज अध्ययन करेंगे अपन Bikaner के बारे में। Bikaner, ये Bikaner है दोस्तों। Bikaner बहुत ही फेमस है राजस्थान में दोस्तों। अगर बात करें जनसंख्या घनत्व के बारे में तो यहाँ का जनसंख्या घनत्व है अठहत्तर, जो कि सेकंड सेकंड लोएस्ट घनत्व है। पहले किसका, जैसलमेर में सबसे कम जनसंख्या घनत्व है, जिसके बाद Bikaner का जनसंख्या घनत्व भी बहुत कम है, यानी कि नीचे से दूसरा स्थान आता है, अठहत्तर जनसंख्या घनत्व है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके आसपास के जिलों की। ये Bikaner, Bikaner और इसके जो सीमा टच करता है ये है जैसलमेर, ध्यान रखिए जैसलमेर है दोस्तों, ये ये ध्यान रखना है आपको। यहाँ पर है जोधपुर, ये जोधपुर है दोस्तों, जोधपुर है, ये जोधपुर है। और यहाँ पर ही ये तीनों जिले Bikaner, जोधपुर, Bikaner, जोधपुर, जैसलमेर, ये क्या है, मरु त्रिकोण बनाते हैं दोस्तों, मरु त्रिकोण, ये ध्यान रखना है, मरु त्रिकोण। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है तो वहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है, जयपुर को लगा देते हैं कई जगह, कई जगह किसी और को लगा देते हैं। तो आज से आपको ध्यान रखना है जे जे बी, यानी कि जैसलमेर, जोधपुर और Bikaner को मरु त्रिकोण कहा जाता है। तो ये वाली चीज़ आपको याद रखनी है। अब Bikaner से कौन कौन से जिले टच करते हैं, जैसलमेर का, जोधपुर का देख लिया अपन ने। दोस्तों ये है नागौर, ये ये वाला जिला है नागौर, तो नागौर भी इससे सीमा बनाता है। चूरू दोस्तों, चूरू भी Bikaner से सीमा बनाता है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। हनुमानगढ़ बता दिया मैंने, हनुमानगढ़। और ये है श्री गंगानगर, श्री गंगानगर भी Bikaner से अपनी सीमा टच करता है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। दोस्तों इसकी सीमा पाकिस्तान से भी लगती है। इसकी सीमा कहाँ से लगती है? पाकिस्तान से लगती है। कितनी सीमा लगती है ये सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ अभी कि कौन से ज़िले से कितनी सीमा लगती है पाकिस्तान की। सबसे पहले तो ये जो ब्लैक ब्लैक लाइन दिखाई दे रही है आपको, ये ये रेड क्लिप लाइन है जो कि बाड़मेर तक जाती है, श्री गंगानगर के कोणा को, जो हिमकोट, हिमकोट यहाँ बता दूँ मैं आपको, हिमकोट के पास कोणा गांव है दोस्तों, कोणा, कोणा गांव है, यहाँ पर कोणा गांव है। वहाँ से लेकर इधर अपन बात करें मोहनगढ़ तक, मोहनगढ़ तक क्या जाती है? मोहनगढ़ तक तो दोस्तों इधर मोहन वो इंदिरा गांधी नहर जाती है। बाड़मेर की जो लास्ट सीमा है ना, बाड़मेर की लास्ट सीमा यहाँ पर शाहगढ़ है, शाहगढ़, शाहगढ़, शाहगढ़ तक, शाहगढ़ तक पाकिस्तान से सीमा टच होती है। अब ये बता दूं मैं आपको किलोमीटर में कितनी है। श्री गंगानगर से बात करें तो 210 किलोमीटर, कलर चेंज कर लेते हैं, 210 किलोमीटर सीमा टच होती है पाकिस्तान से, जहां पर बहावलपुर जिला है। यहाँ पर बहावलपुर, ये भी ध्यान रखना, बहावलपुर जिला है। Bikaner की दोस्तों एक सौ अड़सठ किलोमीटर, ये तो गंगानगर, गंगानगर हो गई, ये Bikaner से सीमा टच होती है पाकिस्तान की। इसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं सबसे ज़्यादा सीमा टच होती है जैसलमेर की। जैसलमेर की सीमा टच होती है चार सौ चौंसठ किलोमीटर, ये ध्यान रखना है आपको, चार सौ चौंसठ किलोमीटर। जिसके बाद जो बाड़मेर है उसकी सीमा टच होती है 228 किलोमीटर, यानी कि 1070 किलोमीटर सीमा टच होती है पाकिस्तान से भारत की, या फिर राजस्थान की सीमा टच होती है पाकिस्तान से 1070 किलोमीटर। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन याद क्या रखना है आपको वो बता दूं मैं आपको। सबसे कम सीमा किस कौन से जिले की पाकिस्तान से टच होती है, चार ऑप्शन दे देंगे, जिसमें वो दे देंगे श्री गंगानगर, Bikaner, जैसलमेर, बाड़मेर। तो ध्यान रखना है Bikaner की सीमा सबसे कम टच होती है पाकिस्तान से, मात्र एक सौ अड़सठ किलोमीटर। सर्वाधिक सीमा जैसलमेर की टच होती है पाकिस्तान से, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ये चीज़ एक और ध्यान रखनी है कि यहाँ से जो देशांतर रेखा गुजरती है कौन सी है, 69 मिनट 30 डिग्री पूर्वी देशांतर, ये ध्यान रखना है, 69 डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर रेखा यहाँ से गुजरती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। जिसके बाद Bikaner के बारे में दोस्तों, Bikaner का इस प्रकार से नक्शा है, ये देख लीजिए, जिन लोगों को देखना है Bikaner का नक्शा देख सकते हो। ये वहाँ का एक किला है, lalgarh. अब आ जाते हैं अपने मुख्य बातों पर जो अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, उनके बारे में अच्छे से अध्ययन कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ इतिहास, इतिहास क्या रहा है, रेड कलर ले लेते हैं दोस्तों। राव जोधा के बेटा थे, बेटा थे बीका, Rao bika, राठौड़ वंश के, राठौड़ वंश के Rao bika. इन्होंने ही जो, जो Bikaner है उसकी स्थापना की थी 1488 में। 1488 से पहले क्या Bikaner नहीं था? जी Bikaner था 1488 से भी पहले, पर उसका नाम था rati ghati. ये ध्यान रखना है, rati ghati. Reet जैसे एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, Bikaner का प्राचीन नाम क्या था, तो rati ghati. जी rati ghati नाम आया है तो मैं आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ और बता देता हूँ कि jungle Pradesh भी कहा जाता था Bikaner वाले एरिया को। महाभारत काल में, महाभारत काल में, महाभारत काल में जो Bikaner वाला एरिया है उसको jungle Pradesh भी कहा जाता था। jungle Pradesh क्या Bikaner को ही कहा जाता था? नहीं, Bikaner के साथ साथ जो चूरू डिस्ट्रिक्ट है, चूरू जिला है, उसको मैं इधर नक्शे में बता दूं, चूरू जिला है उसको, और जो श्री गंगानगर है उसको, Bikaner आ गया, चूरू आ गया, श्री गंगानगर आ गया, हनुमानगढ़ आ गया। नक्शे में देख लेते हैं आप, ये नक्शा है दोस्तों। यहाँ से ये वाला एरिया है पूरा Bikaner वाला हो गया, श्री गंगानगर हो गया, उसके बाद चूरू हो गया, उसके बाद जो ये चूरू है, ये चूरू ये वाला हो गया, और इस प्रकार से ये वाला पूरा क्षेत्र jungle Pradesh कहलाता था। ये वाला, ये जो मैंने रेड कलर से किया है, इसको jungle Pradesh कहा जाता था महाभारत काल में। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है दोस्तों। रियासत काल के समय में मैं आप लोगों को लेके चलूँ तो यहाँ पर चार जिले थे, चार जिले हुआ करते थे। राजगढ़ और सुजानगढ़ भी जिले हुआ करते थे। राजगढ़ और सुजानगढ़, सुजानगढ़, Bikaner, Bikaner और, और गंगानगर, श्री गंगानगर, श्री गंगानगर Bikaner रियासत के जिले हुआ करते थे। तो ये चीज़ भी आप याद रख सकते हो दोस्तों। बांध और जिलों के बारे में बात करें तो यहाँ पर गजनेर, गजनेर झील थी, गजनेर झील थी। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको अच्छे से मैप में बताता हूँ, मैप में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पर है मैप जी, इस मैप में ये देख लीजिए, यहाँ पर लूणकरणसर जो झील है वह है खारे पानी की झील, खारे पानी की झील है लूणकरणसर। जिसके बाद जो कोलायत झील है दोस्तों, कोलायत झील है मीठे पानी की झील है, ये ध्यान रखना है, मीठे पानी की झील है कोलायत। ये यहाँ पर मैप में अच्छे से देख लीजिएगा।
अनूप सागर है, सूर सागर है और यहाँ पर नदी नहीं है, ये चीज़ याद रखनी है। चूरू एकमात्र ऐसा जिला, चूरू और Bikaner दो ऐसे ज़िले हैं जहाँ पर एक भी नदी स्थित नहीं है, तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। थोड़ा सा तेज जल्दी कर लेते हैं। ऊँट दोस्तों, ऊँट का प्रजनन केंद्र है, एशिया का सबसे बड़ा ऊँटों का प्रजनन केंद्र कहाँ है? Bikaner में स्थित है। तो ऊँट यहाँ पर अधिक है, मतलब सर्वाधिक ऊँट कहाँ पाए जाएंगे? Bikaner में। तो Bikaner में ही दूध का उत्पादन भी सबसे अधिक होगा, ऊँट के दूध का उत्पादन भी सबसे अधिक होगा। तो फिर जब उत्पादन अधिक होगा तो उसका क्या किया जाएगा? विपणन किया जाएगा, उसको बेचा जाएगा। तो यहाँ पर इस ऊँट के दूध को बेचने के लिए उर्मूल, ध्यान रखना है, उर्मूल, उर्मूल डेयरी बनाई गई है, उर्मूल डेयरी बनाई गई है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। चलती चलिए जिसके बाद देखते हैं दोस्तों, एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी यहीं पर स्थित है और यहाँ पर राठी नस्ल की गायें पाली जाती है। राठी नस्ल की गायें अधिकतम संख्या में पाली जाती है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। राजस्थान का राजकोट क्यों कहा जाता है? Bikaner को, लूणकरणसर को कहा जाता है राजस्थान का राजकोट, तो क्यों कहा जाता है मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पर मूंगफली, मूंगफली, मूंगफली की पैदावार सर्वाधिक की जाती है या सर्वाधिक होती है, इस वजह से राजस्थान का राजकोट कहा जाता है लूणकरणसर को। ये ध्यान रखना है, लूणकरणसर को राजस्थान का राजकोट कहा जाता है। Bikaner जोधपुर पहले निजी रेल मार्ग, ये ध्यान रखना है आपको, पहले निजी रेल मार्ग बनाए थे दोस्तों जो Bikaner रियासत थी, Bikaner रियासत थी और जो जोधपुर रियासत है वहाँ पर सबसे पहले ट्रेन आई जोधपुर। यहाँ पर यहाँ के महाराजाओं ने प्राइवेट लाइन बिछवा दी थी ट्रेन के लिए, ठीक है ना। तो वहाँ के महाराजाओं ने प्राइवेट लाइन बिछवा दी, ये तो आपको याद हो गया। जिसके बाद अपन ने पढ़ा दोस्तों मरु त्रिकोण के बारे में कि जैसलमेर, जोधपुर, जैसलमेर, जोधपुर और Bikaner, ये तीनों को मिलाकर मरु त्रिकोण कहलाता है। ये पत्रिकाएं बहुत इंपॉर्टेंट है, राजस्थान के Bikaner से निकलती है या Bikaner से जारी की जाती है। जागती जोत, ये ध्यान रखना है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। जागती जोत कहाँ से प्रकाशित होती है? Bikaner से। जन्मभूमि, जन्मभूमि भी वहाँ से प्रकाशित होती है। और राजस्थानी गंगा, राजस्थानी जो ज्ञानपीठ संस्थान है उसके द्वारा प्रकाशित होती है राजस्थानी गंगा। तीनों जो पत्रिकाएं हैं उनका नाम ध्यान रखना है, जागती जोत, जन्मभूमि और राजस्थान, राजस्थानी गंगा। ये पत्रिकाएं Bikaner से प्रकाशित होती है। जिसके बाद दोस्तों उस्ता कला, उस्ता कला ये देख लीजिए, ऊँट की खाल पर जो मीनाकारी की जाती है, जो चित्रकारी की जाती है, उसको उस्ता कला के नाम से जाना जाता है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है उस्ता कला के आपको, इस प्रकार की होती है उस्ता कला। अब इसके बारे में को क्या चीज़ें हैं जो पढ़ने लायक है वो इस प्रकार है। देखो नक्काशी और मीनाकारी की जाती है ऊँट की खाल में, उसको क्या कहेंगे? उस्ता कला। इसके जो प्रमुख कलाकार थे या चित्रकार थे या फिर जो निपुण थे वह है हिसामुद्दीन उस्ता। हिसामुद्दीन हिसामुद्दीन उस्ता का नाम याद रखना है आपको, क्योंकि इनको उन्नीस सौ छियासी में इस कला में पारंगत होने के कारण पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। जनसंख्या घनत्व बहुत कम है यहाँ पर, अठहत्तर है, जो कि सेकंड लोएस्ट है। आर्काइवल म्यूजियम है यहाँ पर, ये भी फेमस है। फेमस क्या है, मतलब अभी बनाई है, केंद्र के सहयोग से है और राजस्थान का एकमात्र आर्काइवल म्यूजियम है। अब आर्काइवल म्यूजियम होता क्या है, ये आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा। तो दोस्तों अभिलेख ये क्या होता है, इसमें जो पुराने समय के पुराने समय के जो ऑर्डर्स होते हैं, फरमान होते हैं या अभिलेख होते हैं, बैयात होती है, उनको दिखाया जाता है जनता के लिए, उनको शो करने के लिए। भाई पहले मुगल अकबर के टाइम पे किस प्रकार के ऑर्डर निकला करते थे, जो पहले के ऑर्डर थे ना, उन्हीं को जनता के लिए दर्शन के लिए रख दिए जाते हैं या फिर उनकी दर्शन प्रदर्शनी लगाई जाती है। तो उसी प्रकार यहाँ पर जो अभिलेखागार, ये ध्यान रखना है, अभिलेखागार कहाँ पर है, Bikaner में अभिलेखागार है, उसी के परिसर में आर्काइवल म्यूजियम बनाया गया है। इसमें मुगल कालीन अभिलेख होंगे, फरमान होंगे। फरमान क्या होता है, एक प्रकार का परमिट था जिससे फ्री ट्रेड कर लिया जाता था अंग्रेजों द्वारा। फ्री ट्रेड, फ्री ट्रेड के लिए यहाँ लिख दूँ, फ्री ट्रेड के लिए, फ्री ट्रेड के लिए अंग्रेजों को एक लाइसेंस दिया था मुगलों द्वारा, जिससे वह फ्री ट्रेड कर सकते थे पूरे भारत में, इसको फरमान कहा गया, ठीक है ना। जिसके बाद निशान, मंसूर, बहियात आम लोगों के दर्शन के लिए रख दी गई है आर्काइवल म्यूजियम में। जिसके बाद चलते हैं दोस्तों कृषि विश्वविद्यालय। कृषि विश्वविद्यालय का नाम बदल दिया गया है, उसका नाम अब स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय रख दिया गया है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है, कृषि विश्वविद्यालय का नया नाम क्या है। दोस्तों कृषि विश्वविद्यालय है, उसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तासी में। उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी ध्यान रख सकते हो। और इसका जो क्षेत्र है इक्कीस जिलों तक है, इक्कीस जिलों तक इसका क्षेत्र है, कार्य क्षेत्र है किसका, कृषि विश्वविद्यालय का। कृषि विश्वविद्यालय ने जो प्रगति की है उसमें अभी पांच नई, पांच नई मूंग की किस्में, मूंग, मूंग की किस्में ईजाद की है। किसने, कृषि विश्वविद्यालय ने, जिनमें जो खरपतवार है वह नहीं होती है या, या फिर जो उनमें रोग वोग लगते हैं वह नहीं लगते हैं। तो पांच मूंग की नई फसलें या फिर नई किस्में विकसित की है कृषि विश्वविद्यालय। जी I tag बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पर जो bikaneri bhujia आपने खाई होगी, जी नहीं खाई है तो जरूर खाइएगा। bikaneri bhujia को जी I tag दिया है दोस्तों। जी I tag से क्या होता है, देखो भौगोलिक जो वहाँ का क्षेत्र है वो स्वाद होता है उसमें, उसी क्षेत्र में उसी प्रकार की भुजिया बनाई जा सकती है, दूसरे क्षेत्र में नहीं बनाया मतलब वो वाला स्वाद नहीं आएगा। इस वजह से क्षेत्रीय विशेषता के कारण उनको जी I tag दिया जाता है, किसी वस्तु विशेष को, किसी पकवान विशेष को, किसी कपड़ा जो भी चित्रकारी है उस विशेष को, तो यहाँ पर जो bikaneri bhujia है उसको जी I tag का दर्जा मिल चुका है। अब यहाँ के जो कारीगर हैं वो मापदंड, तय मापदंड का पालन करेंगे इसको बनाने में, और bikaneri bhujia का जो टैग है वो Bikaner के अलावा और दूसरे कारीगर नहीं लगा सकेंगे। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। चर्चित व्यक्तित्व के बारे में बात करें तो दोस्तों यहाँ से बहुत सारे चर्चित व्यक्तित्व आपको देखने में मिल जाएंगे या फिर सुनने में मिल जाएंगे या फिर इतिहास के पन्नों में पढ़ने में मिल जाएंगे। बात करें महाराज गंगा सिंह जी की, तो महाराज गंगा सिंह जी को देखो, पहली बात तो वहाँ के महाराजा थे आधुनिक राजस्थान के, आधुनिक राजस्थान के क्या आधुनिक भारत के निर्माता कहा जाता है इनको, यानी कि आधुनिक भारत के भागीरथ, आधुनिक भारत के भागीरथ कहलाते हैं ये। मतलब उस समय पर भी ये बहुत ही उच्च सोच रखा करते थे, गुलाम था भारत तब भी, ये राजा तो थे सही, इनको बता दिया। जो राउंड टेबल सम्मेलन हुए थे कहाँ, ब्रिटेन में तीन राउंड टेबल सम्मेलन हुए थे, कब हुए थे? उन्नीस सौ उनतीस, तीस और इकतीस को हुए थे। उन तीनों में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। महाराजा गंगा सिंह जी ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में पार्टिसिपेट किया था और ब्रिटेन के, मतलब ब्रिटेन में जाकर भारत की स्वतंत्रता के लिए अपनी बात रखी थी गोलमेज सम्मेलन में। कंवर कंवर सेन के बारे में बात करें तो दोस्तों इनको कहा जा सकता है इंदिरा गांधी नहर के जन्मदाता, यानी कि इन्होंने ही रूपरेखा तैयार की थी इंदिरा गांधी नहर। इंदिरा गांधी नहर को मरु की जीवन रेखा कहा जा सकता है, जो मरुस्थल है वहाँ की जीवन रेखा कहा जा सकता है। इस वजह से इनको उन्नीस सौ छप्पन में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया। दोस्तों इनके बारे में अगर ज़्यादा कुछ बताने लगूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए थोड़ी थोड़ी जो मुख्य बातें हैं वही अपन डिस्कस कर लेते हैं। टेसीटोरी का नाम कौन नहीं जानता दोस्तों। इन्होंने राजस्थानी व्याकरण और राजस्थानी भाषा का बहुत अध्ययन किया, व्याकरण का विशेषकर इनका योगदान रहा है दोस्तों। 1920 में इनकी मृत्यु हो जाती है। केवल 30 साल की उम्र में इन्होंने राजस्थानी भाषा को उच्च दर्जा दिलाने की कोशिश की। ये रहने वाले थे इटली के, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। इटली के रहने वाले थे और उन्होंने इन्होंने राजस्थानी भाषा को उच्च दर्जा दिलाने की कोशिश की है और यहाँ उसकी व्याकरण को भी विकसित करने की कोशिश की है टेसीटोरी ने, ध्यान रखना है, ठीक है। पृथ्वीराज राठौड़ दोस्तों इनको उच्च उच्च स्तर के लेखक कह सकते हो आप, उच्च स्तर के ज्योतिषाचार्य कह सकते हो दोस्तों। इनको रियासत दी थी अकबर ने, कौन सी? जो गागरोन का किला है ना, गाग गागरोन का किला, गागरोन जो पूरा रियासत, पूरी रियासत थी वह पृथ्वीराज राठौड़ को दी थी अकबर ने, ये बात ध्यान रखनी है दोस्तों। ये इतने निपुण थे ज्योतिष में तो इन्हों, इन्होंने कह दिया था कि मेरी मृत्यु कब होगी। इनकी मृत्यु कब हुई, मतलब इनकी जब मृत्यु है ना उससे पहले इन्होंने अकबर को कह दिया कि मेरी मृत्यु इस तारीख को इस स्थान पे होगी। अकबर ने कोशिश की इनको दूसरी जगह भेज दिया था, पर कुछ ऐसे संजोग बने कि वो वापस उसी स्थान पर आ गए जहाँ पर इनकी मृत्यु होनी थी पृथ्वीराज राठौड़ को। दोस्तों इनके जो प्रमुख ग्रंथ हैं उनके बारे में देख लेते हैं। वेली कृष्ण वेली कृष्ण रुक्मणी री बहुत फेमस है, बहुत फेमस है। तीसरा जो जैसे रामायण और महाभारत क्या है, रामायण और महाभारत है ना, वैसे ही ये भी तीसरा महाग्रंथ है। रामायण और महाभारत के श्रेणी का ही ग्रंथ माना है इसको रुक्मणी वेली कृष्ण रुक्मणी री, वेली कृष्ण रुक्मणी री। ठाकुर जी रा दोहा इन्होंने पुस्तक लिखी, ये भी बहुत फेमस है, मतलब दोहा लिखने में पारंगत थे बंदा। गंगा जी रे दोहा लिखे इन्होंने, गंगा लहरी लिखी, डिंगल के होरस का है दोस्तों, इनको डिंगल के होरस कहा है टीसी तोरी ने, डिंगल के होरस। तो और दोस्तों इनको पातल पीतल भी कहा जाता था, पीतल भी कहा जाता था, पातल पातल पीतल किसको कहा जाता था? महाराणा प्रताप को और पृथ्वीराज राठौड़ को पातल पीतल कहा जाता था। ये भी ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। राज्यवर्धन सिंह राठौड़ को कौन नहीं जानता दोस्तों, खेल मंत्री भी, राज्य खेल मंत्री भी रहे हैं पहले मोदी सरकार में। और दोस्तों इन्होंने एथेंस ओलंपिक में रजत पदक जीता था, रजत पदक रजत पदक जीता था एथेंस ओलंपिक में। और ये कौन सी स्पर्धा में जीता था ये ध्यान रखना है, कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा गया, डबल ट्रैप में जीता था इन्होंने। इसके बाद इनको 2005 को राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित किया। ओटिमा बार्डिया, ओटिमा बार्डिया दोस्तों उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन I S batch की कैंडिडेट थी और राजस्थान की पहली जिला कलेक्टर बनने का श्रेय इनको जाता है। ये उन्नीस सौ पैंसठ में राजस्थान में Bikaner डिस्ट्रिक्ट की पहली जिला महिला जिला कलेक्टर बनी थी ओटिमा बार्डिया। तो ये नाम भी आपको ध्यान रखना है। अल्लाह जिला बाई, अल्लाह जिलाही बाई को कौन नहीं जानता, इन्होंने केसरिया बालम पधारो नी मारे देश ये गीत गाया था जो बहुत ही फेमस है। kunwar jaswant Singh दोस्तों प्रथम विधानसभा में प्रतिपक्ष के विपक्ष में मतलब प्रतिपक्ष के नेता रहे थे, ये विपक्ष के नेता रहे थे kunwar jaswant Singh जी, ठीक है ना, पहली विधानसभा में। माणिक लाल सुराना जी, माणिक लाल सुराना, माणिक चंद सुराना है पूरा नाम इनका। ये थर्ड वित्त राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष रहे हैं। वित्त आयोग का कार्य क्या होता है दोस्तों, पंचायती राज और नगर निगम ये होते हैं ना, उनको पैसों का आवंटन करना इनका काम होता है राज्य वित्त आयोग का। डॉक्टर करणी सिंह उन्नीस सौ इकसठ में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित हुए दोस्तों, निशानेबाज थे ये भी, और प्रथम व्यक्ति थे जो अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित हुए, राजस्थान के प्रथम व्यक्ति जो अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित हुए। तो दोस्तों ये था Bikaner के बारे में कुछ मोटी-मोटी बातें। यहाँ पर कुछ जिले में आपको और भी बता देता हूँ। जो ये लूणकरण है, ये खारे पानी की कावो झील है, खारे पानी की झील है, पोखरण है, खारे पानी की झील है। जिसके बाद सांभर सबसे बड़ी झील है खारे पानी की दोस्तों। जो ब्लैक वाले निशान है पचभद्रा है, डीडवाना है, ये प्रमुख खारे पानी की झीलें हैं। बात करें अगर मीठे पानी की झीलें की तो अपन मैं बता देता हूँ आपको, यहाँ से उदय सागर है, फतेह सागर है, ये गेप सागर है, और जिसके बाद बिना सागर है यहाँ पर, और ये सिलीसेढ़, सिलीसेढ़ भी ध्यान रखना है दोस्तों अलवर में। इसके बाद का जो डिस्ट्रिक्ट पढ़ाऊंगा वो अलवर में पढ़ाऊंगा। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूले। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सबसे लेटेस्ट और सबसे ऑथेंटिक न्यूज़ अपडेट आप लोगों को दी जाती है और सभी जिलों को एक बार अच्छे से पढ़ा दिया जाएगा। फिर इसके बाद क्वेश्चन उत्तर भी चालू कर दी जाएगी। नेट का सिलेबस भी कंप्लीट करवाया जा रहा है। ज्योग्राफी से अगर कोई बंदा नेट कर रहा है तो भी वो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकता है। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।